मनी लॉन्ड्रिंग की आरोपित निलंबित IAS Pooja Singhal को ईडी की विशेष अदालत में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पेश किया गया। उनके साथ जेल में बंद सीए सुमन कुमार एवं बर्खास्त जूनियर इंजीनियर राम विनोद प्रसाद सिन्हा को भी पेश किया गया। अदालत ने तीनों की न्यायिक हिरासत की अवधि 19 अक्टूबर तक बढ़ा दी है। बता दें कि इस मामले में ईडी कोर्ट ने पूर्व में pooja singhal की जमानत याचिका खारिज कर दी है, जिसके बाद उन्होंने हाई कोर्ट में जमानत याचिका दाखिल की है। खूंटी के मनरेगा का घोटाला की जांच कर रही ईडी ने इसी साल मई में pooja singhal के सरकारी व निजी आवास, उनके पति अभिषेक झा और सीए सुमन कुमार के आवास सहित अन्य जगहों पर छापेमारी की थी। सीए सुमन कुमार के आवास से ईडी को लगभग 19 करोड़ रुपए मिले थे। 11 मई को ईडी ने pooja singhal को गिरफ्तार किया था। मुख्यमंत्री hemant soren के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के प्रमुख सहयोगी बच्चू यादव की ओर से दाखिल जमानत याचिका पर ईडी कोर्ट में सुनवाई टल गई। अदालत ने मामले में अगली सुनवाई के लिए 29 अक्टूबर की तिथि निर्धारित की है। बच्चू यादव ने 11 अक्टूबर को जमानत की गुहार लगाते हुए याचिका दाखिल की है। याचिका पर सुनवाई के दौरान अभियोजन की ओर से कोई प्रस्तुत नहीं हो सका, जिसके कारण सुनवाई टल गई। हालांकि कोर्ट ने मामले में ईडी को जवाब दाखिल करने की तिथि निर्धारित की है। बच्चू यादव 4 अगस्त से बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में बंद है। बता दें कि ईडी की ओर से बच्चू यादव, प्रेम प्रकाश सहित तीन के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की गई है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।